Hello students, welcome back to my channel Savita English Classes. In this video we will do chapter number 2. Name of the book is It So Happened and name of the chapter is Children at Work. Children at Work means children जो हैं, बच्चे कैसे काम पर रहते हैं, कैसे काम करते हैं। अब बच्चा है वो काम करता है तो कहीं ना कहीं अपनी रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल करने के लिए करता है, जब उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं होती हैं। तो इसमें भी एक वैल्यू नाम का छोटा सा बच्चा है, ग्यारह साल का एक लड़का है, उसकी ये कहानी है। Let's move to the chapter. Now I will explain this chapter line to line and in this video we will do part number one of this chapter. So let's start. बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिससे बच्चे को काम करना पड़ता है। वहाँ पे उस कई बार उसे अपने फैमिली मेम्बर्स की लाइफ लाइफ लाइवलीहुड को मीन्स उनकी आजीविका को कमाने के लिए, उनकी हेल्प करने के लिए काम करना होता है। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो अपनी फैमिली से अनहैप्पी होते हैं और वो घर को छोड़कर भाग जाते हैं और वो उनको सपोर्ट नहीं मिलती है और वो होम को जो है लेफ़्ट कर देते हैं। कुछ जो बच्चे हैं वो जो बच्चे काम करते हैं वो और बच्चों की तरह से स्कूल नहीं जाते हैं और प्ले नहीं करते हैं। तो इस प्रकार जो बच्चे काम पर लगे हुए होते हैं वो इन सब चीज़ों से वंचित रह जाते हैं। अब जो ये फर्स्ट थ्री पॉइंट्स जो दिए गए हैं ये आगे हम पैराग्राफ में टू थ्री पैराग्राफ्स में क्या पढ़ेंगे, it is the summary about that. अब इसमें एक वैल्यू नाम का लड़का होगा, वो इलेवन ईयर है और वो घर से भाग जाता है। वो इधर उधर घूमता है, ट्रेन में बैठकर चेन्नई पहुंच जाता है बिना ही किसी टिकट के। वो बहुत टायर्ड है, थका हुआ है और बहुत ही नॉटी है, बहुत ही शरारत सॉरी बहुत ही भूखा है और बहुत ही थका हुआ है। इस प्रकार क्या होता है, वो बहुत ही स्ट्रेंज महसूस करता है अपने आप को, कोई भी उसे नहीं जानता है और उसी टाइम उसे एक आवाज़ सुनाई देती है जो उसका स्टेशन के ऊपर स्वागत करती है। इस प्रकार हमारी कहानी यहाँ से मेन जो है टॉपिक यहाँ से स्टार्ट होता है। कन्याकुमारी से जब कन्याकुमारी एक्सप्रेस जो है वो चेन्नई सेंट्रल स्टेशन के ऊपर रुकती है और वेलू जो है वहाँ पर उतर जाता है। वेलू को थोड़ा सा समय लगता है ट्रेन से उतरने में और जब वह ट्रेन से उतरता है तो उसके पैर जो हैं लड़खड़ाते हैं और महसूस करता है कि अभी भी वह ट्रेन में ही बैठा हुआ है।
Oi out of the way a porter means out of means रास्ते से हट जाओ। एक पोर्टर जो है, पोर्टर होता है कुली। एक कुली कहता है कि आप रास्ते से हट जाओ और वह कुली एक ट्रॉली लेकर आता है लोडेड सामान की। वैल्यू जो है एक साइड जंप कर जाता है और इस प्रकार वह प्लेटफॉर्म के ऊपर एक बेंच के ऊपर बैठ जाता है। उसके पास एक बंडल है, स्मॉल थिंग्स हैं उसके अंदर और वो अपने पास में रख लेता है। वैल्यू जो है इलेवन ईयर ओल्ड है और इलेवन ईयर में उसने कभी भी इतने लोगों को इकट्ठा नहीं देखा था। अगर उसने एक साल में वह एक ही बार इतने लोगों को इकट्ठा देखता है जब उनके गांव के अंदर मेला होता है। तो इस प्रकार जो है कुछ लोग वहाँ से जा रहे हैं और जो लोग हैं वो बम्पिंग करते हुए जा रहे हैं। It means अपने सूटकेस से उसको टच करते हुए जा रहे हैं। एक जो वॉइस की अनाउंसमेंट होती है, लाउड स्पीकर में एक घोषणा होती है और कुछ लोग जो हैं पास में बैठे हुए हैं अपने सामान के ऊपर और कुछ लोग वहाँ पर टीवी लगा हुआ है उसको देख रहे हैं रूफ के ऊपर, छत के ऊपर, और वहाँ जो शोर है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। इस प्रकार वैल्यू अपना हेड डाउन करके अपने घुटनों पर अपने सिर को रखकर बहुत ही दयनीय दशा में और थका हुआ बैठ जाता है। इस प्रकार वो क्या करता है, मीन्स वो अपनी सिचुएशन को क्या बताता है कि वो घर से भागा हुआ है, दो दिन हो चुके हैं, दो दिन पहले, और फॉर टू डेज से मीन्स दो दिन से उसने कुछ भी नहीं खाया है, कुछ मूंगफली के दाने और कुछ एक पीस जो है वो गुड़ का उसने खाया है। उसके पास एक बंडल है, उस बंडल के अंदर एक शर्ट है, एक टॉवल है एंड एक कॉम है। इसके बाद क्या करता है वो फर्स्ट डे इधर उधर घूमता है कन्नूर के अंदर और उसके बाद वह ट्रेन में बैठ जाता है, चेन्नई जाने वाली ट्रेन में, मेन स्टेशन चेन्नई जाने वाली ट्रेन में बैठ जाता है। वैल्यू के पास कोई मनी नहीं है, पैसा नहीं है, ना ही टिकट है, बट लकीली उसके साथ क्या होता है कि टीसी वहाँ पर नहीं आता, टिकट कलेक्टर नहीं आता है और उस वह उस चेन्नई स्टेशन के ऊपर पहुँच जाता है। वह बहुत थक गया है, मीन्स दो दिन से वह ट्रेन में क्या कर रहा है, दो दिन से चलकर आया है, फिर ट्रेन में बैठ गया है और वह सोने की कोशिश करता है फ्लोर के ऊपर, फर्श के ऊपर, वहीं डोर के पास में। कुछ लोग वहाँ पर जो हैं कार्ड्स खेल रहे हैं और वो पूरी रात चिल्लाते रहते हैं।
इस प्रकार जो है वह चेन्नई पहुँच जाता है और क्या होता है, एक उसे आवाज़ सुनाई देती है, एक रफ़ वॉइस मीन्स एक कर्कश आवाज़ सुनाई देती है कि आप इस टाउन में नए हैं। वैल्यू जो है अपनी आँखों को खोलता है और क्या करता है, बहुत सारे लोग जो हैं इधर उधर उसके सामने खड़े हुए हैं, पास में खड़े हुए हैं, लेकिन उसकी साइड कोई भी नहीं देख रहा है और उसे समझ नहीं पाता वह कि उसे कौन बोल रहा है। उसके बाद फिर से आवाज़ आती है उसे, हेयर ए, it means यहाँ देखो। वह पीछे मुड़ता है, पीछे मुड़ता है तो उसके पीछे एक लड़की खड़ी हुई है जो उसी की एज की है और उसने एक बहुत ही लंबी बनियान पहनी हुई है जो उसके घुटनों तक है। उसके बाल जो हैं वो बहुत ही स्टिफ हैं, टाइट हैं और ब्राउन कलर के हैं और उस लड़की ने एक बहुत ही बड़ी बोरी जो है अपने कंधे पर लटका रखी है। वह लड़की वहाँ पर डर्टी प्लास्टिक के कप्स को पिक कर रही है, उठा रही है फ्लोर के ऊपर से, वहीं फर्श के अंदर से, और स्टफिंग कर रही है। It means भर रही है, किसको भर रही है, उसको अपनी बोरी के अंदर भर रही है। यहाँ इस पिक में आप ऑब्जर्व कर सक कर सकते हैं, ये जो है हमारा वैल्यू है, बैठा है, बिल्कुल टायर्ड है, और ये जो लड़की है यही है जो इसको आवाज़ दे रही है। अब इसकी जो सिचुएशन इसने डिस्कस की है कि जो हेयर हैं वो स्टिफ हैं और ब्राउन कलर के हैं, ये जो बिल्कुल एक सैक है, बोरी है, और ये किसको पिक कर रही है, ये जो कैन है प्लास्टिक की, जो बोतल हैं, रफ रफ जो मटेरियल लोग थ्रो कर देते हैं स्टेशन के ऊपर यूज़ करने के बाद, उसको पिक करके इसके अंदर जो है वो स्टफिंग कर रही है। इसके बाद क्या होता है, वो अपनी बोरी में जो है फिल कर लेती है और वैल्यू सोचता है कि ये लड़की मुझे क्यों बुला रही है एंड इसने इतनी लंबी बनियान क्यों पहनी हुई है। और वो लड़की क्या कहती है कि बुरी तरह से मूर्खों की तरफ तरह मेरी साइड घूरने की ज़रूरत नहीं है, आपका नाम क्या है, नाम बताइए। वैल्यू बुड़बुड़ाता है उसकी मतलब दूसरी साइड देखते हुए, उसकी साइड देखता भी नहीं है और कहता है वैल्यू मेरा नाम है। अब वैल्यू जो है उसको कहती है मिस्टर वैल्यू, अब आप उसके बंडल को देखते हुए, बंडल को देखकर वो लड़की ऑब्जर्व कर लेती है कि ये लड़का कैसे यहाँ पर बैठा है और उसे अपने आप ही खुद बताती है कि रन अवे फ्रॉम होम, घर से भाग कर आए हो। वैल्यू ने इसके ऊपर कोई आंसर नहीं दिया और वह नहीं चाहता था कि किसी स्ट्रेंज गर्ल को, मीन्स अजनबी लड़की को वह ये सब चीज़ें बताए कि उसके साथ क्या हुआ है। और वह भाग चुका था, क्यों? क्योंकि वो नहीं स्टैंड कर सकता था अपने पिता के सामने। उसके पिता हर रोज़ उसकी पिटाई करते थे और वह बर्दाश्त नहीं कर सकता था।
अब क्या होता है, उसके फादर जो हैं, उसकी सिस्टर वैल्यू और उसकी सिस्टर जो पैसे अर्न करते थे उसे स्नैच कर लेता था, छीन लेता था और उससे वह शराब पीता था। तो इस प्रकार क्या है कि don't think I don't know, लड़की कहती है कि आप मत सोचो कि मुझे नहीं पता है, यह जो स्थान है, चेन्नई जो प्लेस है, वो आप जैसे बच्चों से भरा हुआ है। So what are you going to do, आप क्या करने जा रहे हो या आप यहाँ क्या बनने के लिए आए हो, क्या अमीर बनने के लिए आए हो। इस प्रकार वह लड़की उसके पास बैठ जाती है और वैल्यू जो है अपनी जगह से थोड़ा सा शिफ्ट हो जाता है। इस प्रकार जो है वो बहुत भूखा है, भूख महसूस कर रहा है, अपने आप को खुद को पिंच कर रहा है और अपने स्टमक को दबा रहा है। और लड़की उससे पूछती है कि आपको भूख लगी है, आपको you will, आपको इस तरह से खाना नहीं मिलेगा, इस तरह से फेस बनाकर बैठने से और बेंच पे बैठे रहने से आप खाना नहीं प्राप्त कर सकते। अगर आपको चाहिए तो मैं आपके लिए कुछ खाना ला सकती हूँ। और इस पर जो है वैल्यू कोई भी जवाब नहीं देता है। तो वो लड़की क्या करती है, लड़की अपना जो अपनी बोरी को उठाती है और वहाँ से चलना शुरू कर देती है। वैल्यू जो है उसी बेंच के ऊपर बैठा रहता है। वैल्यू सोचता है कि उसे क्या करना चाहिए, उसको फॉलो करना चाहिए, लड़की के साथ जाना चाहिए या उसके साथ नहीं जाना चाहिए। अब उसे यह भी नहीं पता कि वो कहाँ पर उसे लेकर जा रही है। अब वो धीरे धीरे, क्योंकि बहुत भीड़ है स्टेशन के ऊपर, वो धीरे धीरे डिसअपियर होती जा रही है, लुप्त होती जा रही है इतनी भीड़ के अंदर। तो उसे बहुत ही ज़्यादा क्विक डिसीजन करना है, अपने माइंड को क्विक करना है कि मुझे क्या करना चाहिए, लड़की के साथ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो ऑन द स्पॉट जो है वैल्यू डिसीजन लेता है कि ठीक है, और वो उस लड़की के पीछे चला जाता है, उसके पीछे दौड़ता है, उसके पास कोई आइडिया नहीं है। वो जंप करता है और उसके पीछे रन करता है। अब वो है she was not even looking, वो उसे दिखाई भी नहीं दे रही है। She was not even looking means वो उसे देख नहीं रही थी। Back to see where he was, वो लड़की ये नहीं देख रही थी कि वैल्यू मेरे पीछे आए, वो तो अपने रास्ते पे चली जा रही थी और उसने उस लड़के को जो है पीछे मुड़कर नहीं देख रही थी। यहाँ पर हमारा जो पार्ट वन है वो फिनिश हो जाता है। In next video we will do part two, so you read it and after watching this video you like, share and subscribe my channel.